आप सभी को मेरा नमस्कार नोबेल पुरसकार विजेता रविननाथ टैगोर जी और लाइट ओफ एशिया महात्मा गौतम बुद्ध जी के जम दिवस्ट पर आप सभी को हार्दिक शुब कामना है बहुत ही संजोग की बात है कि आज का हमारा टॉपिक आज जिनका जम दिन है उसी से रिलेटेड है उन्हीं के द्वारा दे गई सिक्षा से यानि कि आज का हमारा जो टॉपिक है बौत दिकाल में सिक्षा तो इस्टार्ट करते हैं तो institutions of higher education and education in ancient India पी टू यानि पाट टू तो आज हम लोग बहुत काल में सिक्षा की बात करेंगे इससे पहले जब हम लोग ने वैदिक काल में सिक्षा की बात की थी वैदिक काल में सिक्षा के बारे हम पढ़ा था तो हमने ये पढ़ा था कि जो वैदिक काल में सिक्षा का अंतिम लक्ष था या सिक्षा का जो अंतिम उद्देश था मोक्ष की प्राप्ति परा और अपरा ज्यान, परा ज्यान क्या था? जो इस संसार से परे हो, यानि कि higher level की thinking यानि आत्मा का पर्मात्मा से मिलन, जीवात्मा का पर्मात्मा से मिलन और आपरा का मतलग जो इह लोक में जो ग्यान है, जो सोसाइटी सिस्टम है, सामाजिक विवस्ता है उसको संचालित करने के लिए जो हम ग्यान अर्जित करते थे तो जैसा कि वैदिक काल की स्टार्टिंग थी तो वैदिक काल या रिग वैदिक काल में जो सिक्षा थी बहुत अच्छी थी लेकिन जैसे जैसे हम वन व्यवस्था से जाती व्यवस्था की और बढ़ते गए यानि उत्तरवैदिक काल जैसे जैसे स्टार्ट हुआ तो वन व्यवस्था में क्या था कि सभी को कर्म के आधार पर डिवाइड किया गया था सभी वर्गों को लेकिन उत्तर वैदिक काल में धीरे-धीरे क्या हुआ कि जातियों के आधार पर वरदों का डिविजन होने लगा तो उत्तर वैदिक धर्म में होता क्या गया बहुत धर सारे करमकांड जुड़ गया तो कर्मकांडों के कारण जो था वैदिक धर्म अपनी पवित्रता लगभग हो चुका था और साधरन जनता में उस समय इन कर्मकांडों के प्रती इतना ज़्यादा रोज व्याप्त हो गया था कि इसकी प्रतिक्रिया हमारे उपनिसर में भी दिखती है उस समय बहुत जढ़ा वैदिक कर्मकांड बढ़ गये थे और ब्रामणों में जो पुरोहित वाद था उसका उदे हुआ और धीरे धीरे चलते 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 क्या हुआ शिक्षा पर ब्रामणों का एक आधिकार हो गया और सिक्षा को जो है कर्मकांड से जुड़ दिया गया उसके फलसरूफ हुआ क्या एक तो नारी सिक्षा की उपेक्षा होने लगी जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा था रिगवेदिक काल में क्या था नारी को भी सिक्षा पाने का अधिकार था लेकिन उत्तरवेदिक काल आते आते नारी सिक्षा की इस्थिती गिरती चली गए और उनको सिक्षा से वंचित किया जाने लगा और इस तरीके से शुद्रों तथा नारी जाती की सिक्षा की उपेक्षा होने लगी जनसाधारान परशान हो गया था तो उसी समय दो बहुत ही मुख्य धर्म का उदय होना इस्टार्ट हुआ एक था जैन धर्म दूसरा था बौध धर्म तो जैन धर्म और जो बौध धर्म है दोनों लगभग एक ही जैसे हैं बहुत फाइन डिफ्रेंस हैं दोनों धर्मों की सिक्षा में और थोड़ा सा उनके जो अंदिम लक्षें उसमें थोड़ा सा बस fine difference है ज्यादा difference नहीं है हलका फिलका modification है तो जो बौध शिक्षा थी वह फलने फूलने लगी तो बहुत सिक्षक के जो संस्थाबक थे या बहुत धर्म के जो संस्थाबक थे देखे मैंने लिख रखा है गौतम बुद्ध जी जिनका जन्म कर गवा था 563 BC यानि बिपोर क्राइस्ट यानि 563 इस्वी पूरू लूमिनी में 563 इस्वी पूरू कहां पर हुआ था गौतम बुद्ध जी का जन्म लूमिनी में और इनकी मृत्यू जो हुई थी 483 इस्वी पूरू चार सो तिरासी इस्वी पूरू हुई थी आप देखे इसके कुछ इनके बौध गौतम बुद्ध से संबंधित कुछ में में जो टर्म है उसके बारे में जान लेते हैं देखे जैसे पहला लिख रखा है ग्रिह त्याग तो जब महात्मा बुद्ध ने 29 वर्स की अवस्था में ग्रिह त्याग किया था तो ग्रिह त्याग को कहा जाता है महाभी निश्क्रमण देखे आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा महाभी निश्क्रमण और जब उन्होंने अपना प्रथम उपदेश दिया था उसको क्या कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन और ये जो अपना प्रतम उबदेश इन्हों ने दिया था सारनाथ जिसका प्राचीन नाम था रिसी पतनम वहां दिया और बुद्ध जी ने जो अपने उबदेश दिये थे जन साधान की भासा पाली में दिये थे जैसा कि लाश क्लास में आप लोगों ने देखा था कि वैदिक काल में क्या था संस्कृत में ही सिक्षा पानेकादिकार था लेकिन धीरे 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 क्या हुआ संस्कृत का अपभरण शुरूब प्राकृत और पाली भासाएं आ गई तो बुद्ध जी ने अपना उपदेश किसमे दिया पाली भाशा में अब देखें आगे क्या लिखा है जो महात्मा बुद्ध जी की मृक्ति हुई उसे महापरी निर्वान कहा गया है आप लोग जानते होंगे कि अस्ती वर्स की अवस्था में 483 इसा पूरू कुशी नारा कुशी नारा आपका देवरिया उत्तर चमाक्यंक्ष आप देश में पड़ता है कि वहापर बौध जी ने महापरी निर्वान प्राप्त किया था ओके आप कि अब दिखें थार्म का जो अंतिम लक्ष है अनंतिम उद्देश है वह निर्वान की प्रांपती देखिए लिखा है ना झिर्वान यानि त्रिष्णा का छीड हो जाना निर्वान का जो मतलब है त्रिष्णा का छीड हो जाना यह बोधिजर्म का आंतिम लक्ष और क्या बुलते हैं आपका वैदिक धर्म का आंतिम लक्ष क्या था याद करिए वो था मोक्ष की प्राप्ति मोक्ष की प्राप्ति का मतलब आत् का परमात्मा से मिलन हो जाना निर्वान का क्या मतलब है जब मनुष्य जब इस सारी मोहमाया से दूर हो जाता है सुख दुख में वो एक समान हो जाता है और उसे कोई मोहमाया नहीं घेरे रहती है सारी तृष्णा उसकी नश्ट हो जाती है और वो अश्टांगिक मार्गों को पालन करते हुए अपनी तृष्णाओं को मिटा लेता है तो वो किसको प्राप्त कर लेता है निर्वान को अचा एक चीराव देखे बौध धर्म जो है अनिश्वरवाद है अनिश्वरवाद मतलब इसर को नहीं मानता अनिश्वर वाद लेकिन यहां बवध धर्म में क्या है piss अचा आप देखे महात्मा बुद ने जो अपने उपदेश दिया था उसमें अपने अनुयाईयों को ये उदेश दिया था कि वो मध्यम प्रतिपदा का मार्ग अपना है मध्यम प्रतिपदा का मतलब क्या है मध्यम मार्ग, नबहुत कम, नबहुत ज़ादा ना किसी की आती करिए, ना किसी की कमी करिए ठीक, now What is the characteristics of Buddhist education देखते हैं विशेष्टाएं characteristics अब विशेष्टाओं में विशेष्टाएं characteristics में जो आपका पहला है सिक्षा का उद्देश ही क्या था बौध धर्म में तो बौध दर में सिक्षा का जो उदेश है इसमें क्या था कि लगबग जो सिक्षा का उदेश वैदिक काल की सिक्षा का था वही लगबग बौध कालीन सिक्षा का भी उदेश है था अंदर केवल इतना था कि बौध धर्म में अध्यात्मिक विकास पर बहुत ज़्यादा जोर ना देकर नेतिकता और शील्गुडों पर अधिक ध्यान दिया गया यानि कि ऐसा नहीं कि बौध धर्म में अध्यात्मिक विकास पर जोर नहीं दिया गया लेकिन उतना नहीं जितना वैदिक काल में दिया जाता था तो सिच्छा का उदेश क्या है देखिए जैसे पहला पॉइंट है आपका इसमें आध्यात्मिक्ता पर अधिक जोर ना देकर नैतिक वश शील गुणों पर ध्यान देना यानि एक तरीके का क्या बच्चों में मोरेलिटी डेवलप करना और ट्रेट्स शील गुणों अगला है इस्प्रेड अव बुद्धिजम सबसे मुख्यु देश और क्या था बहुत धर्म का प्रचार प्रसार करना वही पिछली बार के तरफ परसनेल्टी डेवलपमेंट अगला है व्यक्तितु का विकास करना बालक के फिर प्रिपरेशन फॉर लाइफ यानि वही बच्चों को भावी जीवन के लिए तैयार करना यानि कि उन्हें Employment या फिर भरन पोशन के लिए तैयार करना और लास्ट है आपका उदेश ये Follow-up अश्टांगीक मार्ग क्या अश्टांगीक मार्ग का अनुस्वरण करना यानि अश्टांगीक मार्ग इन्होंने बता रखे हैं जैसे सम्यक संकल्प, सम्यक द्रिष्टी, सम्यक वाक, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक इस्मृति, सम्यक समाधी इन सबकी योगिता प्राप्ट करना ही क्या था? उद्देश था यानि कि अश्टांगिक मार्ण में यह आठ चीजे इन्होंने बताई थी कि इन सब का पालाइं करना क्या है अत्यम तो जरूरी है तो यह था आपका बहुत धर्म का सिक्षा का उद्देश यह अब हम लोग देखते हैं कि अगला क्या है इनका प्रवज्या संस्कार अब प्रवज्या संस्कार क्या है इसके बारे में जानते हैं प्रवज्या संस्कार प्रवज्या प्रवज्या संस्कार का जो अर्थ है उसका शाब्दिक अर्थ है बाहर जाना यानि कि ग्रिहस्त जीवन का त्याग करना ये लगबग उससे ही मिलता है ज Nepैदिक काल में जो उपनियन संसकार होता था उसी को बौध काल या बौध दर्शन में प्रवज्या संसकार कहा गया है जिसमें बालक ग्रिहस्त जीवन को त्याग कर सिक्षा प्राप्ति हे तू मठों में प्रवेश लेता था वदिक्याल में क्या होता था वो गुरुकुल या आस्रम में जाते थे यहाँ पर क्या है मठों में प्रवेश लेते थे बच्चे यानि कि इस तरीके से देखा जा तो प्रवर्ज्य संसकार से क्या तात पर है बालकों का सिच्छा के लिए घर से बाहर जाना और जब बच्चे मठ में पहली बार प्रवेश करते थे तो वहाँ पर भिक्षू होते थे बिक्षू जैसे गुरुकूल में गुरु होते थे वैसे बौध दर्शन में जो मठ होते थे वहाँ पर भिक्षू होते थे वो इन सारे संसकारों को संपन कराते थे तो इसमें किया क्या जाता था बालक का सिर मुढवा कर पीले वस्तर पहना कर भिच्चु के चरणों में माथा टेक कर शरन त्रई दिलवाय जाता था यानि बालक शरन त्रई लेता था माथा टेक कर शेरण त्रई का मतलब क्या है बद दर्शन में यानि कि पहला उद्देशिका बालक को इसकी शपत दिलवाई जाती थी कि अब आप बुद्धम शेरणम गच्छामी पहला दूसरा धम्मम शेरणम गच्छामी ये आपका शेरण त्रई है इसका बालक उच्छारण करता था और जो आयू अवस्था होती थी मत में प्रवेश करनी की आठ वर्स की अवस्था होती थी यानि कि बालक जब आठ वर्स का हो जाता था तो उसे प्रवज्य संसकार कराय जाता था और प्रवज्या संसकार के बाद बालक सामनेर कहलाता था क्या कहलाता था सामनेर या स्रामनेर ठीक है अब देखे प्रवज्या संसकार या मठ में प्रवेश करने के लिए प्रतेक धर्म और जाती को अधिकार था मठो में प्रवेश करने के लिए प्रटेक धर्म और जाती को अधिकार था किन्तु अस्वस्थ विकलांग डिसेबल और दंडित व्यक्टियों द्वारा तथा राज्य के कर्मचारी वह सैनिकों को प्रवज्या का अधिकार प्राप्ट नहीं था यानि कि कुल मिलाकर अगर हम देखें तो जो बौध्य धर्म का प्रवज्या संसकार है वह वैदिक धर्म के उपनियन संसकार के जैसा ही मिलता जूलता है अब हम लोग आगे देखते हैं क्या है कि बौध्य दर्शन या बौध्य धर्म में बौजदर्म में जो चातर होते थे उन्हें दस आदेशों का पालन करना होता था उन दस आदेशों को क्या कहा जाता था उन्दस आदेशों को कहा जाता था सिख्खा पदानी सिख्ख वला सिख्खा पदानी या सिख्षा पद अब वो दस सिख्षा पद होते कौन कौन से थे इसके बारे में जानते हैं दस सिख्षा पद होते थे देखी जैसा कि लिख रखा है उसमें आपका पहला है अहिंसा, अहिंसा मतलब हिंसा ना करना है, सदेव सत्य बोलना, शुद आहार, मतलब सुद और शात्विक आहार खाना, शुद आचरण, अच्छा व्यवहार करना, किसी की निंदा ना करना, मादक पदार्थों से दूर रहना, simple living and high thinking यानि सरल जीवन जीना निर्थ्यादी dance once से दूर रहना मलब dance निर्थ्य नहीं देखना और जितने भी मिलाशिता पूर्ण चीजे हैं उन सब का आनंद उपभोग नहीं करना उसके बाद निर्थ्यादी के बाद था आपका आप परिग्रह आप परिग्रह ठीक है उसके बाद आपका है अच्छा आप परिग्रह का मतलब क्या है कि बिना दिये किसी की वस्तु को ना लेना ठीक आप परिग्रह के बाद बहमूली वस्तु का त्याग कर देना अब एक चीज़ और देखिए कि जो छात्रों जो मठों में छात्रों को सिक्षा दी जाती थी उसकी जो समया होती थी 12 वर्ष थी यानि कि छात्रों को 12 वर्ष तक मठों में सिक्षा दी जाती थी Is it clear? Now Next one is शिक्षा संस्थाएं तो बौद शिक्षा बौद दिकाल में सिक्षा की कौन कौन से संस्थाएं थी मठ और विहार विहार को संगा राम भी कहते थे कहते हैं तो मठ और विहार बनाए कहां जाते थे ये अधिकतर जंगलों में बनाई जाते थे हिमाले परवत की गुफाओं में कंदराओं में मतलब कि ऐसी जगह जहां पर वातावराणों अत्यन्त शुद्ध होता था शांती होती थी और बद मटों में धार्मिक विध्यालेई तथा व्यवहारिक सिच्छा दी जाती थी चात्र अध्यापक एक ही प्रांगल में रहते थे और बारवर्ष तक दोनों मिलकर अध्यन करते थे कुछ संसाओं के नाम आप लोगने सुना होगा जैसे तक्षिसिला जो कि अब भारत का हिस्सा नहीं रहा है पाकिस्तान में है नालंदा विश्वध्याले वललभी विक्रमशिला ओदंतपूरी मिठिला जगदला ये सब बाध्यधर्म की सिक्षा संस्थाएं थी अब पाठिक्रम देखते हैं कैसा था बाध्यधर्म में पाठिक्रम का जो में उदेश था जैसा कि मैंने बताया था कि बहुत धर्म का अंतिम लक्ष क्या था निर्वान की प्राप्ती तो निर्वान की प्राप्ती के लिए जिन जिन विश्यों के आफशक्ता होगी वो विश्य बच्चों को पढ़ा जाते थे जिसमें पहला है आपका धर्म की सिक्षा, दूसरा दर्शन, फिर अगला विशे है इतिहास, भासा साहित्य, उसके बाद है आपका गडित, ज्योतिस, आयूर्वेद, शिल्पकला, चित्रकला और सैनिक्षिच्चा, आधिका अध्यन कराए जाता था टीचिंग मेथेड नेखे क्या यूज होते थे, सिक्षण विधी, तो वैदिक काल में जो सिक्षण विधी यूज की जाती थी, वो लगबग वैदिक काल के समान होती थी, जैसे प्रशनुत्तर विधी, आपको याद होगा वैदिक काल में भी यूज किया जाता था, वाद व विदी बच्चों को जो सिच्छा दी जाती थी एक्स फिल्ड टिप आपने सुनाओगा फिल्ड टिप भ्रहमण विदी देशाटन अगला था जो अगला है व्याक्षान विदी और नेक्स्ट वन है प्रयोगात्मक विदी प्रयोगात्मक विदी वहीं लर्निंग बाई या पाली भासा में शिक्षा दी जाती थी अब सात्वा क्या है पनिश्मेंट दंड का क्या विदान था बौध धर्म में यदि कोई बालक कोई ऐसा कृत्य करता है कोई व्याविचार करता है तो उसको मठ से ही निसकासित कर दिया जाता था मठ या विहार से ही निसकासित कर दिया जाता था क्या क्या कारण हो सकते थे इसके अगर बौध धर्म के अत्रिक्त आनि किसी धर्म को सिकार कर लिया है बच्चों ने या ग्रिहस्त बन गए या बौध धर्म की या बौध संग की मर्यादा को भंग किया है या फिर भिक्षकों या अध्यापकों के प्रती अध्धा भक्ति और सम्मान नहीं है उनके लिए तो उन्हें निकाल दिया जाता था अब देखे अगला क्या है अनुशाशन कैसा था तो बौध धर्म में भी अनुशाशन जो था बहुत ही कठोर था कठोर अनुशाशन और स्वा अनुशाशन सेल्फ डिसिप्लिन ओके नौ नारी सिक्षा की क्या है सित्य थी बौध धर्म में शुरुवात में महिलाओं को सिक्षा का अधिकार नहीं दिया गया था लेकिन धीरे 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 बाद में इनको क्या है कि सिक्षा का अधिकार दे दिया गया तो लेकिन महिलाओं अब आपनों ने देखा होगा को उत्तरवैदिक काल में भी क्या था महिलाओं को सिक्षा से वंचित कर दिया गया था और यहां पर भी बौध में भी शुरुवात मठो में प्रवेश की अनुमती दे दी थी तो ये था ये है नारीश शिक्षा के लिए अब देखे लेकिन एक बात कही थी गौतम बुद्धिजी ने कि उनका एक प्रिशिर्ष थे आनंद सुनाओगा आप लोगों ने कि वो पक्ष में नहीं थे इस्त्रियों को क्या बोलते ह बौधो धर्में अनुमती देने के या बौध संग में तो उन्होंने काथा कि यदि विहारों में इस्त्रियों का प्रवेश ना हुआ होता तो यह धर्म हजार वर्स तक चलता लेकिन जब इस्त्रियों को प्रवेश का अधिकार दे दिया गया तो अब यहां केवल 500 वर्ष ठीकेगा ये बुद्ध जी ने कहा था ठीक है? नौ, अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दस्वाँ पॉइंट क्या है? उप संपदा संसकार अब उप संपदा संसकार क्या था? उप संपदा संसकार में क्या था कि बालक नौर्मली देखे क्या होता था? कि मठ में 12 वर्ष की सिच्छा प्राप्ट करने के बाद बालक जो है अपने घरों को वापस लोड जाते थे और ग्रिहस्त जीवन अपना लेते थे लेकिन जो बालक 12 वर्ष की वरस्ता के पश्चात भी आजीवन सिच्छा ग्राण करने का इच्छुक होता था तो उसे संग में प्रवेश दिया जाता था तो उसका जो प्रोसेस था उप संपदा संसकार कहा जाता था यानि कि संपूर्ण जीवन के लिए भीच्छुक बने रहने का संकल्प या संपूर्ण जीवन के लिए जो भीच्छुक बनना चाता था उसे उप संपदा संसकार करवाई जाता था और उन्हें क्या का आ जाता था आजन्म भीच्छुक ये आजन्म भीच्छुक रहकर बहुत धर्म का प्रचार प्रसार करते थे और दूसरे जो 12 वर्ष तक के वल सिच्छा गरहन करते थे वो ग्रेस्ट जीवन अपना लेते थे अब देखिए weakness क्या थी बहुत सिख्षा की एक तो पहली weakness ये थी कि बहुत धर्म में कट्टर बहुत धर्म के विचार थे यानि कि प्रतेक इंसान को बहुत धर्मा और लंबी बनाना था ठीक है क्योंकि बहुत धर्म का जो प्रादुर भाव हुआ था वो ब्रामणिय सिख्षा प्रणाली के प्रतिध्वन्दी के रूप में हुआ था तो इसलिए क्या है कि वैदिक सिख्षा में जो दोस्त हैं उनक को दूर करने का प्रयास करना तो सौभाविक ही था लेकिन फिर भी क्या है हमारे एक नेच्रल बिहेवियर होता है हम खुद को सरस्रिष्ट साबित करने की कोशिश करने लगते हैं तो इस वज़े से क्या है कि हम गलतियां करने लगते हैं तो यही हुआ बौद धर्म में भी कटर बौधρι धर्म अपनाना इस्टार्ट कर दिया यानी धर्माउं लम्बी बनाना उसके बात क्या है कि बौध धर्म में क्या है कि आप इस लौकिक जीवन की उपेक्षा की जाने लगी यानि कि कोई लेक्जरीज नहीं सब चीजों का त्याग कर दो तो लोकिक जीवन की उपेक्षा की गई जैसा कि अभी इस्त्री सिक्षा की उपेक्षा के बात की गई थी कि इस्त्री सिक्षा शुरुवात में अलाव नहीं थी तो इस्त्री सिक्षा की भी उपेक्षा की गई उसके बाद बहुत दरम में क्या है कि हस्तकार्यों और सारीरिक स्रम पर भी ध्यान ब्रश्ट वाटावराण था बहुत ही ब्रश्ट हो गया था व्रेष्ट वातावराण का मतलब क्या है जब जैसे ही महिलाओं का प्रवेश हुआ तो भिक्षु तथा भिक्षुनियों के परसपर संपर्ख से व्याभाच व्याभी चार आठम हो गया था तो इससे क्या हुआ कि देरे धर्म का दीरे धरे पतन होने लगा तो ये तरीके से हमने देखा की दार्म में सिक्षा व्यव्यस्था कैसी थी क्या उनका कल्चर था अच्छा आप देखे जैन धर्म में क्या है कि जैन धर्म में कुछ चीज है जैसे अगर हम तुलना करें बौध धर्म और जैन धर्म की तो जैसे बौध धर्म में क्या था अंतिम लक्ष है निर्माण की प्राप्ति करना तो जैन धर्म में की अंतिमलक्ष किसको माना गया है कैवली की प्राप्ति कैवली की प्राप्ति करना समानता क्या है दोनों धर्म में दोनों अनिश्वरवाद हैं अनिश्वरवाद हैं दोनों nya लेकिन जेन धर्म कह बहुत जादा कठोर अनुशाषन नेहीं कि अपका बहुत धर्म सेँ भी बहुत जादा कटोर अनुशाषन कठोर अनुशाशन बहुत धर्म से भी ज्यादा अगला क्या है आपका इसमें दिर्वान हो गया और जैन धर्म का बाकी लगबग सारी चीज़े एक ही जैसी थी बस यही मूलभूत अंतर हैं दोनों में और जैन धर्म आप शादवाद पे बेज़्ध है अनिकांत वाद आप लोगने सुना होगा तो आनिकांत वाद है शाद वाद है इस तरीके से जैन धर्म और बहुत धर्म की सिक्षा लगबग एक समान थी पस थोड़ा बहुत फाइन डिफ्रेंस था ओके तो आशा करता हूं आप लोगों को यह सारी चीज़े समझ में आई होंगी अगर फिर भी कोई कंफिजन है तो आप कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुभो